भाई बहुत दिन से शिकायत चल रही थी, बजट वाले लैपटॉप्स नहीं ला रहे, बड़े महंगे महंगे 3060 3070 Ti, कुछ सस्ता दिखा दिया जाए। RTX 3050 वाला Acer Aspire 7 मेरे से बहुत लोगों ने पूछा। सेल के टाइम पे मैंने रेकमेंड भी किया था सेल वाली वीडियो में कि भाई ये लैपटॉप सही है अपने प्राइस पॉइंट के हिसाब से, लाइक 65,000 का ये चल रहा है इस टाइम पे, सेल वेल में 62 63 का चल रहा था। 8GB RAM वाला हमारे पास जो है ये 16GB RAM वाला है, तो दो तीन हजार ऊपर होगा, 65 66 68 मान लो। तो अगर आप सोच रहे हो पूरा review मिलेगा, डिस्प्ले, कीबोर्ड, बैटरी शैटरी, नहीं, इसका हम review कर चुके हैं। इसका 1650 वाला review किया था हमने थोड़े दिन पहले, आप वो देख लेना, सारी चीजें आपको पता लग जाएंगी वहां से। इसके अंदर हम सिर्फ बात करेंगे इसकी स्पेसिफिकेशन, इसकी परफॉर्मेंस और gaming के बारे में। एंड यस, इंस्टाग्राम पे स्टोरी डाली थी, वहां पे मिले सवाल तुम्हारे कि भैया ऐसा और वैसा, वो मिलेंगे सारे कंक्लूजन में जवाब, तो छोड़ के नहीं जाना वीडियो को। वही आपको Intel Core i5 1240p processor मिल जाता है, 12 कोर 16 थ्रेड्स वाला, 4 P cores 8 E cores, 16 GB RAM वाला वेरिएंट हमारे पास, 3200 मेगाहर्ट्ज क्लॉक स्पीड यानी कि DDR4 RAM है, एंड मैक्सिमम 32 GB तक हम इसको अपग्रेड कर सकते हैं। RTX 3050 मिलता है, वही 4 GB RAM वाला, 80 वॉट वाला इसके अंदर हमारा 3050 है। वाईफाई 6 एंड ब्लूटूथ वर्जन 5.2 आपको इसके अंदर मिल जाएगा। एंड 512 GB की जेन 3 SSD आपको मिल जाएगी, रीड एंड राइट स्पीड आपके सामने है। और बाकी जानकारी चाहिए like display, keyboard, battery, build quality, फलाना डिमक्का, वो वाली वीडियो देख लेना। इस वीडियो के बाद लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, उसके अंदर सारी इंफॉर्मेशन है, बाकी बस ग्राफिक कार्ड का फर्क है। और यार फेस्टिव सेल का सीजन चल रहा है, अब तुम लोग मेरी वीडियो देख रहे हो, अब इसमें से आप देख के लैपटॉप्स वगैरह खरीदोगे। सिर्फ लैपटॉप से ही काम नहीं चलता लाइफ में, हमारे को फोन्स की भी रिक्वायरमेंट होती है। एंड आपने सेल में देखा होगा ना, आईफोन 13 पे कितने डिस्काउंट चले और आईफोन 14 लॉन्च हुआ है तो बहुत लोगों ने आईफोन 14 बाय किया है। तो सबसे बड़ी दिक्कत आती है व्हाट्सएप डेटा ट्रांसफर की। बट आप टेंशन मत लो, हम आपके लिए सॉल्यूशन लाया व्हाट्सएप पर बाय वंडरशेयर। ये एक ऐसी एप्लीकेशन है जिससे आप एंड्रॉइड का व्हाट्सएप डेटा iOS में शिफ्ट कर सकते हो without any desktop, directly phone to phone transfer. फिर चाहे व्हाट्सएप हो या व्हाट्सएप बिजनेस हो, कैसे होती है वो हम दिखाते हैं आपको। तो यहाँ पे एग्जांपल के तौर पे एंड्रॉइड से iOS में हम डेटा शिफ्ट कर रहे हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे दो तीन चैट्स ही है मेरी, ये सैंपल के तौर पे, वरना अगर हजारों में भी चैट्स होंगी ना तो वो भी हम ट्रांसफर कर सकते हैं। तो आपको सबसे पहले प्ले स्टोर से व्हाट्सएप पर डाउनलोड कर लेना है। तो आपका जी ड्राइव पे लेटेस्ट बैकअप होना चाहिए क्योंकि वही रिस्टोर होने वाला है यहाँ पे। और यहाँ पे आपको कुछ ऐसे ऑप्शन मिल जाएंगे, एंड्रॉइड टू आईफोन या आईफोन टू एंड्रॉइड। यहाँ पे आपको फोन नंबर डालना है, वही वाला जो आपका व्हाट्सएप है, जो आप ट्रांसफर करना चाहते हो, सारा कुछ आपको यहाँ पे शो कर जाएगा। आपको जस्ट नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। और यहाँ पे जो इनका व्हाट्सएप का ईयरली पैकेज है वो सिर्फ थर्टीन हंड्रेड रुपीज का आपको मिल जाएगा। और ये अनलिमिटेड डिवाइसेस के लिए आप कितने भी डिवाइसेस पे डेटा ट्रांसफर कर सकते हो। यहाँ पे कनेक्ट करने को बोलेगा, आप lightning to type C cable से कनेक्ट कर सकते हो। जैसे हम केबल कनेक्ट करेंगे आपके एंड्रॉइड डिवाइस पे कुछ ऐसा पॉपअप आ जाएगा और यहाँ पे आईफोन के ऊपर आपके कुछ ऐसा मैसेज आएगा, ट्रस्ट this computer. यहाँ पे आपको ट्रस्ट दबा देना है और आपका जो पिन कोड होगा वो डालने के लिए बोलेगा। और मेनली आपको ध्यान रखना है कि आईफोन में आपका फाइंड my iPhone off रहे। एंड यहाँ पे हमारा जैसे ही सक्सीड हो जाता है तो हमारा आईफोन रीस्टार्ट हो जाएगा ऑटोमेटिकली। और यहाँ पे जब आप आईफोन पे जाओगे, यहाँ पे नॉर्मली जैसे व्हाट्सएप हम लॉग इन करते हैं अपना नंबर डाल के, वो लॉग इन करोगे तो आप देख सकते हो यहाँ पे सारी चैट्स आ चुकी हैं। तो कुछ इस तरीके से हम डेटा ट्रांसफर कर सकते हैं safely and securely from Android to iPhone. बाकी आप वाइस वर्सा भी कर सकते हो सॉफ्टवेयर के थ्रू। तो अगर आपने भी अभी आईफोन परचेज किया और आप भी सोच रहे हो कि हाँ भाई कैसे व्हाट्सएप व्हाट्सएप किया जाए, तो लिंक है डिस्क्रिप्शन में, व्हाट्सएप पर ये ऐप डाउनलोड करो और बाकी प्रोसीजर मैंने आपको बताया दिया, वो फॉलो करो और अपना व्हाट्सएप का डेटा ट्रांसफर करो। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं benchmarks की। सिनेबेंच आर ट्वेंटी थ्री के स्कोर्स कुछ आपके सामने, nine thousand multi core and sixteen hundred something हमारा सिंगल कोर, और कुछ गीक बेंच फाइव के स्कोर्स आपके सामने, वीडियो पॉज करके देख लेना। Then three D mark time spy में हमारे को स्कोर ठीक ठाक मिल जाते हैं यहाँ पे, और पीसी मार्क टेन में भाई बढ़िया स्कोर मिल गया, लाइक फाइव थाउजेंड प्लस फिफ्टी eight hundred के आसपास। और ये हमारे क्रॉस मार्क के स्कोर जो दूसरे लैपटॉप से कंपैरिजन में काम आ जाएंगे, वीडियो पॉज करके चेकआउट कर लेना। तो जो मेरे चैनल से शुरू से वीडियो में पता होगा स्कोर स्कोर्स का क्या सीन है। और आपको अगर थोड़ा प्रैक्टिकल एग्जांपल बताऊं तो टेन एटी पी वीडियो एडिटिंग आप कर लोगे इसके ऊपर, basic day to day task करने हो, मल्टीटास्किंग करनी हो, और अगर आप कॉलेज जाने वाले हो, कोडिंग वगैरह करनी है तो भी ये लैपटॉप आराम से करवा देगा। बाकी कॉलेज में जो बेसिक लेवल के थ्री डी रेंडरिंग आपको करनी हो, माया वगैरह चलाते हैं सॉफ्टवेयर, वो भी करवा देगा। हाई लेवल वाली नहीं, हाई लेवल के लिए हमेशा बोला है कम से कम एट कोर का प्रोसेसर होना चाहिए, like i seven twelve generation या राइजन सेवन वाला फिफ्टी एट हंड्रेड एच या फोर्टी एट हंड्रेड एच या सिक्सटी एट हंड्रेड एच, साथ में सिक्सटीन जीबी रैम और साथ में थर्टी सिक्सटी कम से कम, समझ गए ना, मतलब पैसा खर्चना पड़ेगा हाई लेवल के लिए। और बाकी लैपटॉप से आप क्या क्या कर सकते हो, किस काम के लिए कैसा लैपटॉप चाहिए, उसके लिए ना एक बाइंग गाइड की वीडियो बना रखी बहुत तगड़ी, आप वो देख लेना इस वीडियो के बाद, तो पता लग जाएगा कि इससे क्या करना है। अब जरा gaming की बातचीत कर लें, एट्टी वॉट वाला थर्टी फिफ्टी मिलता है, तो जरा गेम टेस्ट पे नजर मारो, फिर बात करते हैं कंक्लूजन की और आपके सवाल उठाते हैं जो तगड़े तगड़े तुमने पूछे हैं। और यहाँ पे पहला गेम ऑब्वियसली वैलोरेंट टेन एटी पे टेस्ट कर रहे हैं क्योंकि टेन एटी वाला लैपटॉप है हमारा ये, और इसको हम टेस्ट कर रहे हैं हाई सेटिंग्स पे क्योंकि भाई थर्टी फिफ्टी है, पूरा निचोड़ के डालेंगे इसको। एंड यहाँ पे हमारे को इसके प्रोसेसर के हिसाब से और इसके जीपीयू के हिसाब से वन फिफ्टी प्लस एफपीएस मिल रहे हैं, जो कि काफी सही है। एंड ये रात के टाइम पे टेस्ट कर रहा था गेम में, तो चौबीस डिग्री के आसपास रूम टेम्परेचर है क्योंकि हमारे यहाँ थोड़ा ठंडा हो चुका है। और रूम टेम्परेचर के हिसाब से अगर हम टेम्परेचर भी देखें तो भी काफी सही है, बिलो सेवेंटी डिग्री जा रहा है। तो अगर आप नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे भी यूज करोगे अप्रॉक्सीमेटली थर्टी डिग्री पे, तो वहां पे भी मतलब उतना कुछ गर्म होगा नहीं लैपटॉप। और यहाँ पे जिन लोगों का डाउट है ना यहाँ पे ज्यादा एफपीएस कैसे आ रहे हैं, सिक्सटी हर्ट्ज का मॉनिटर है, तो भाई हम वीसिंक ऑफ पे टेस्ट कर रहे हैं, तो जितना कैपेबिलिटी होती है ना जीपीयू सीपीयू की, तो उतने एफपीएस वो दिखा देता है स्क्रीन पे। तो अगर आप एक्सटर्नल मॉनिटर यूज करोगे थ्रू एचडीएमआई पोर्ट, तो वहां पे आप आराम से बढ़िया gaming कर सकते हो ई स्पोर्ट्स की, आप उतने एफपीएस ले पाओगे जितने स्क्रीन पे दिखा रहा है, बल्कि उससे थोड़ा सा ज्यादा ही आता है एक्सटर्नल मॉनिटर पे। एंड यहाँ पे सेकंड गेम हम टेस्ट कर रहे हैं सीओडी वॉरजोन, और यहाँ पे हमने फील्ड ऑफ व्यू रखा है हंड्रेड, सेटिंग हमने रखी है लो हाई का मिक्सचर जो थर्टी फिफ्टी के हिसाब से अपने आप उठा लेता है, एंड डीएलएसएस हमने रखा है बैलेंस्ड पे। और यहाँ पे आपको अंदाजा हो गया होगा इसका सीपीयू की वजह से कैसी परफॉर्मेंस दे रहा है, जबकि यही थर्टी फिफ्टी बल्कि इससे कम वाला चालीस वॉट वाला भी थर्टी फिफ्टी हम एच सीरीज के प्रोसेसर के साथ लगाते हैं ना, तो हमारे को एफपीएस अप्रोक्सीमेटली एट्टी प्लस मिलते हैं इसी सेटिंग्स पे, यहाँ पे सिक्सटी के आसपास मिल रहे हैं। और यहाँ पे एक और डाउट मेरे को हुआ, हो सकता है लैपटॉप में कोई ग्लिच है, कुछ गेम में ग्लिच है, इससे ज्यादा एफपीएस भी आ सकते हैं। हमारा जो जीपीयू कंजम्पशन है वो फिफ्टी सेवन परसेंट पे रुका हुआ है, फिफ्टी सेवन टू सिक्सटी, सिक्सटी फाइव के आसपास, जबकि नाइनटी नाइन परसेंट या नाइनटी प्लस जाना चाहिए तभी अच्छे मतलब एफपीएस आने की उम्मीद होती है हमारे को। और वॉटेज भी काफी कम है। तो यहाँ पे इस टेस्ट में एक बारी को मैं कहूंगा रिलाय भी ना करना, किसी और का कोई टेस्ट हो तो कमेंट सेक्शन में बता देना कि तुम्हारे को कितने एफपीएस मिल रहे हैं, लोगों को थोड़ा सा आइडिया मिल जाएगा। Then we tested Spiderman, DLSS हमने यहाँ पे रखा है बैलेंस पे, और जो हमने ग्राफिक्स प्रीसेट रखा है वो रखा है हाई पे। और यहाँ पे हमारे सिक्सटीन जीबी रैम होने के बावजूद भी और एट्टी what का थर्टी फिफ्टी होने के बावजूद भी सिक्सटी के आसपास एफपीएस मिल रहा है, जबकि हमारे को उम्मीद लगभग सत्तर अस्सी एफपीएस।
की थी वो हमारे को यहाँ पे नहीं मिलेंगे। एंड यहाँ पे भी हमारी जो जीपीयू की वॉटेज है और जो उसकी कंजम्पशन है, I don't know reason क्या है, कोई बायोस अपडेट आएगा उसके बाद ठीक होगा या जो भी है। बट यहाँ पे मैं एक चीज कह सकता हूँ, gaming की परफॉर्मेंस काफी ठीक ठाक है, मतलब डिसेंट सी परफॉर्मेंस है। मतलब जिस प्राइस पॉइंट पे लैपटॉप आता है और जिन टाइप के लोगों के लिए है उसके हिसाब से कोई ऐसी दिक्कत है नहीं इसके अंदर। उसके बाद फोर्जा होराइजन 5 यहाँ पे हम टेस्ट कर रहे हैं एंड जो ग्राफिक्स का प्रीसेट रखा है हमने हाई पे रखा हुआ है। एंड यहाँ पे फोर्जा होराइजन 5 में हमारा जीपीयू कंजम्पशन अच्छा खासा जा चुका है, लाइक 90% के आसपास। बट वही है, जीपीयू वॉटेज अभी तक 80 वॉट तक किसी गेम में भी नहीं गई है। और यहाँ पे हमारे टेम्परेचर्स वगैरह भी अच्छे खासे है और जो एफपीएस है वो भी काफी ठीक ठाक है, मतलब जैसा हमारा लैपटॉप है उसके हिसाब से 60 टू 70 एफपीएस मिल रहा है, मतलब डिसेंट gaming की परफॉर्मेंस यहाँ पे निकल के आ रही है। उसके बाद हमारा फार क्राई 6 जिसको हम टेस्ट कर रहे हैं हाई प्रीसेट पे, क्योंकि आप देख सकते हो नीचे वीरैम हमारी 3.79 जीबी के आसपास कंज्यूम हो चुकी है। और जो फिडिलिटी एफएक्स के ऑप्शन है वो हमने कर दिए ऑन एंड जो एफएसआर इसका है वो हमने रखा है बैलेंस्ड पे। एंड यहाँ पे हमारे को 70 एफपीएस के आसपास मिल रहा है, लाइक 65 70, और फ्लक्चुएशन तो ऑब्वियसली इसके अंदर होते हैं इसके बेंचमार्क के अंदर। और बाकी ओवरऑल आप परफॉर्मेंस का अंदाजा लगा सकते हो। यहाँ पे हमारी जीपीयू कंजम्पशन जो है वो बिलो 90 डिग्रीज है, 80% के आसपास। तो जीपीयू पूरा कंज्यूम नहीं हो पा रहा। I think इसके अंदर कुछ अपडेट्स आएंगे विंडोज को लेके, या फिर हो सकता है बायोस अपडेट आए, तब जाके कुछ अच्छी परफॉर्मेंस हमारे को बाद में मिले। Then हम यहाँ पे टेस्ट कर रहे हैं R D R two ten eighty पे टेस्ट कर रहे हैं और बाकी सेटिंग्स आप देख सकते हो। जो हमारा प्रीसेट है हमने 50% वाला प्रीसेट रखा है जिसमें अल्ट्रा मीडियम हाई के हिसाब से मतलब उठा लेता है, और डीएलएसएस हमारा है बैलेंस्ड पे। और यहाँ पे आरडीआर टू में भी आप देख सकते हो जीपीयू वॉटेज हमारी 60 वॉट तक ही जा रही है एंड जीपीयू का जो यूसेज है हमारा वो 80% के आसपास है। बट येस एफपीएस हमारे को काफी अच्छे खासे मिल रहे हैं, 60 प्लस एफपीएस मिल रहे हैं। तो यहाँ पे मेरे को लग रहा है जीपीयू पे कोई कैप है, क्योंकि 90% से अबव कहीं ना कहीं पे जा ही नहीं रहा। एक दो बारी के लिए गया भी है कुछ गेम में, बट वापस वो 80 के आसपास, कभी 60 के आसपास आ जाता है। डायनेमिक बूस्ट इंक्लूडेड है, बट येस कभी तो जाना चाहिए, बट बिल्कुल भी 60 वॉट से ऊपर नहीं बढ़ रहा। तो डेफिनेटली इसके अंदर कोई बायोस अपडेट आना चाहिए जल्दी से जल्दी, जो इस चीज को सॉर्ट करे। बट फिर भी मैं एक चीज कहूंगा, जो यहाँ पे परफॉर्मेंस निकल के आ रही है ना आखिरी में, वो काफी सही निकल के आ रही है, चाहे ऊपर स्टैट्स आपको कुछ भी दिखा रहा हो। और यहाँ पे लास्ट में हम टेस्ट करें G T A five ten eighty P और सेटिंग्स वही जो अपने आप उठा लेता है, वेरी हाई हाई का जो मिक्सचर होता है यहाँ पे। और यहाँ पे हमारा जीपीयू फाइनली 90 प्लस यानी कि 100% तक जा चुका है। 89 90 अब एक बार गया और उसके बाद फिर उतर के वो दोबारा 60 टू 70% आ गया एंड जीपीयू वॉटेज हमारी 60 पे स्टक है। तो डेफिनेटली भाई इसकी जीपीयू वॉटेज लॉक्ड है। तो भाई हम यहाँ कहेंगे सर को भाई रिक्वेस्ट करके कि बायोस अपडेट में आप इसको अनलॉक करो और परफॉर्मेंस वगैरह भी फिर हमारी थोड़ी सी बढ़िया आएगी। वैसे यहाँ पे देखा जाए तो भाई एफपीएस वगैरह बढ़िया आ रहे हैं हमारे, 89 टू 90 एफपीएस लाइक 100 एफपीएस के आसपास मिल रहा है इसके अंदर। बट वही है, I think GPU पूरा यूज नहीं हो पा रहा, कुछ ना कुछ तो ग्लिच है। हो सकता है मेरे लैपटॉप में ग्लिच हो, हो सकता है मेरे एमएसआई आफ्टर बर्नर में भी कोई ग्लिच हो, जो मेरे स्टैट्स आ रहे हैं ना। तो कोई और यूजर हो Acer Aspire 7 का 3050 वाले का, वो अपना फीडबैक जरूर शेयर करना कमेंट सेक्शन में। और अगर तुम्हारे साथ भी सेम दिक्कत आ रही है, आप भी एसर में बोलो और ये वीडियो भी हम शेयर करेंगे एसर के साथ, तो डेफिनेटली कुछ ना कुछ अपडेट के साथ वो इसको ठीक करेंगे। तो भाई ये था ओवरऑल छोटा मोटा review इसका। अब कंक्लूजन की अगर बात करते हैं तो यहाँ पे सबसे पहले ई स्पोर्ट्स प्लेयर के कमेंट है भाई कि मतलब हमारे को 60 हर्ट्ज डील ब्रेकर है नहीं है क्या है। मैं सीधा से कहूंगा अगर आपको कैजुअल gaming करनी है, स्टोरी gaming करनी है, 60 हर्ट्ज is enough, क्योंकि मैं कंसोल पे gaming करता हूँ, मेरा 60 हर्ट्ज वाला टीवी है, उसके ऊपर मजा आता है गेम खेलने में भाई। 60 हर्ट्ज में कोई दिक्कत नहीं है। जो भी गेम आपको 40 50 60 एफपीएस दे रहा है ना, वो आपको 60 हर्ट्ज के डिस्प्ले में एकदम स्मूथ बढ़िया दिखाई देगा। बाकी हाँ मेरा मानना है कि 90 हर्ट्ज पैनल आज की डेट में ब्रांड्स को कर देना चाहिए। जो हमारी विंडोज है उसको यूज करने में मतलब 90 हर्ट्ज में अलग ही फील आती है, एक अलग ही कर्सर स्मूथ मूव हो रहा होता है। बाकी ऐसी कोई दिक्कत नहीं, 60 हर्ट्ज आपका बेसिक काम के लिए सही है। बट अगर ई स्पोर्ट्स gaming करनी है तो एक्सटर्नल मॉनिटर लगा देना। वैलोरेंट में आपने देख लिया एफपीएस आते हैं 60 से ऊपर, बाकी कुछ गेम में भी 60 से ऊपर आ रहे हैं, तो डेफिनेटली एक्सटर्नल मॉनिटर पे आपको वही वाले एफपीएस मिलेंगे। बहुत लोगों का डाउट होता है कि अगर लैपटॉप 60 हर्ट्ज वाला है तो एक्सटर्नल 144 लगाएंगे तो उस पर भी 60 मिलेगा, ऐसा नहीं है। लैपटॉप अगर कैपेबल है तो वो एचडीएमआई के थ्रू फेंकेगा आउटपुट बढ़िया तरीके से। और ना बहुत सारे सवाल थे like Legion versus this, like Dell G fifteen versus this, TUF versus this. तो मैं सीधा बता दूं आपको, शुरू से हमेशा बता चुका हूं कि एच सीरीज वाले जो लैपटॉप हैं उसको एस्पायर से ना कंपेयर किया जाए। एस्पायर जो है हमारी Thin Gaming Laptop सीरीज है। लाइक अगर आप हाई एंड gaming लैपटॉप लोगे तो आपको ढाई kilo, two point two KG, two point five KG के मिलते हैं। और ये वाले जो लैपटॉप है हमारे अंडर टू केजी, one point nine KG इनका वेट होता है। तो ये लैपटॉप उनके लिए है जिनको प्रॉपर gaming लुक नहीं चाहिए, एक सिंपल टाइप की लुक चाहिए एंड साथ में आप कैजुअल gaming भी कर लो, तो उस टाइप के लोगों के लिए लैपटॉप बना होता है। तो अगर आपको प्योरली हाई एंड टास्क करने हैं for editing, coding, multi threaded task करने हो, सिंगल थ्रेडेड टास्क करने हो, तो वहां पे एच सीरीज वाले लैपटॉप मैं रिकमेंड करूंगा। उनके अंदर जीपीयू भी ज्यादा टीजीपी वाला मिल जाएगा आपको, उनके अंदर प्रोसेसर भी बेटर मिल जाएगा एंड ओवरऑल परफॉर्मेंस भी बेटर होती है, उनके thermals भी बेटर होते हैं, चेसी बड़ी होती है ना। क्योंकि एक बड़ा कॉमन सवाल था एमएसआई का G F sixty three thin जो हमारा थर्टी फिफ्टी फोर्टी what वाला है, वन फोर्टी फोर मिल जाता है वर्सेस this. तो मैं कहूंगा ई स्पोर्ट्स प्लेयर आप उसके लिए जा सकते हो, उसका 3050 काफी बढ़िया परफॉर्म करता है, लाइक उसकी वॉटेज के हिसाब से, एंड इसका भी 3050 कोई बेकार परफॉर्म नहीं कर रहा, ये 60 हर्ट्ज के हिसाब से सही है। लाइक दोनों लैपटॉप अपनी अपनी जगह सही मतलब वैल्यू प्रोवाइड करते हैं, वो भी अच्छा है ये भी अच्छा है। तो बस मेनली वो डिस्प्ले हर्ट्ज का मैटर करेगा, बाकी जो प्रोसेसर वगैरह है वो भी लगभग सेम से परफॉर्म करेंगे। और बहुत लोगों के सवाल रहते हैं लाइक twelve forty P, twelve five hundred H से कैसा, मतलब कितना कंपेरेबल है, फिफ्टी सिक्स हंड्रेड एच से कैसा है। देखो जो हमारे पी सीरीज के प्रोसेसर होते हैं ना, ये एच से तो कम होते हैं बट you से बेटर होते हैं, ये बीच में लाई करते हैं। तो पी सीरीज के प्रोसेसर में कहूंगा आपका काफी हद तक काम करवा देंगे, लाइक टेन एट्टी पी की मल्टी लेयर एडिटिंग कर सकते हो आप। वहीं अगर फिफ्टी सिक्स हंड्रेड एच से बात करेंगे तो वो फोर के बेसिक करवा देगा, ये फोर के में दिक्कत करेगा, समझ रहे हैं ना, ये एग्जांपल के तौर पे था। और जो हमारा आसूस वीवो बुक नहीं है, एस फिफ्टीन है शायद एस फोर्टीन है, जिसके अंदर ट्वेल्व फाइव हंड्रेड एच आता है विद आयरिस एक्सी। तो ये भी सवाल था कि आयरिस एक्सी वाला लैपटॉप ले विद ट्वेल्व फाइव हंड्रेड एच या फिर ट्वेल्व फोर्टी पी के साथ 3050 ये वाला ले। तो यहाँ पे मैं कहूंगा आपका काम कैसा है उसके अकॉर्डिंग देखो, आपको एक्सटर्नल जीपीयू रिलेटेड काम करना है, लाइक gaming हो गया, लाइक आपका ग्राफिक्स डिजाइनिंग हो गया, या कुछ भी एडिटिंग हो गया, कोई ऐसे काम जहाँ पे ग्राफिक्स कार्ड की नीड है, तो डेफिनेटली ग्राफिक कार्ड वाला लैपटॉप लो, वरना एक अच्छा प्रोसेसर वाला लैपटॉप ले लो, डे टू डे टास्क करने हो, कोडिंग करनी हो, जहाँ पे सिर्फ मल्टी थ्रेडेड परफॉर्मेंस लगती है, सिर्फ सीपीयू काम आता है, वहां पे आप एच सीरीज के प्रोसेसर के साथ आयरिस एक्सी चला सकते हो, मतलब समझ गए होंगे इतना तो आप। और सबसे बड़ी चीज प्राइस जस्टिफिकेशन, ये हमारा 65,000 के आसपास है। डेफिनेटली भाई पैंसठ हजार रुपए में 3050 80 वॉट वाला मिल रहा है, कैजुअल gaming के लिए कोई दिक्कत नहीं है, गेम टेस्ट आपने देख लिया और प्रोसेसर के स्कोर्स भी आपने देख लिए, काफी अच्छे खासे स्कोर आपको मिल जाते हैं। ओवरऑल 65,000 का जो पैकेज है वो बढ़िया है। पहले इसका 1650 वाला हमारा 65,000 के आसपास चल रहा था, तो मैं कहूंगा कि वो ना लेके आप 3050 लो कम से कम। और एक लास्ट चीज मैं क्लियर कर दूं, जो एस्पायर सीरीज वाले लैपटॉप है ना, ये थिन वाले, मतलब जिसको थिन एंड लाइट की तरफ नहीं जाना और परफॉर्मेंस अच्छी चाहिए, gaming भी करनी है, तो वो लोग ये लैपटॉप ले। बट एक चीज याद रखना, इस प्राइस पॉइंट पे आपको फुल फ्लेजेड gaming लैपटॉप्स भी मिलते हैं। तो अगर आपके लिए वेट मैटर नहीं करता, आपको डिसेंट लुक्स नहीं चाहिए, gaming वाली लुक भी चलेगी, तो फिर मैं कहूंगा इसकी जगह आप gaming लैपटॉप के लिए जाओ। एंड यहीं पे बस review खत्म करते हैं। कोई अगर सवाल तुम्हारा रह गया हो, कोई क्वेरी ऐसी हो या कुछ भी है, तो वो कमेंट सेक्शन में पूछ लेना, मैं कोशिश करूंगा रिप्लाई करने की, वरना मेरी ऑडियंस बहुत अच्छी है, मतलब फुल बातचीत होती रहती है। एंड अगर बाय करना हो लिंक है डिस्क्रिप्शन में, वहां से बाय कर सकते हो। लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट जो करना है वो भी कर सकते हो। मिलता है नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय।